हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Z1 X Android mobile phone में आप जो है accessibility menu सेटिंग को अपना यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये accessibility menu सेटिंग जो है कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा shortcut एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा, ये वाला मैं आपको दिखाता हूँ accessibility menu, ये वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब accessibility menu के इस पेज में आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा accessibility menu shortcut ऑफ, इसके नेम के ऊपर आपको टैप करना है। आपका ये पेज ओपन होगा accessibility menu का। इस पेज को ऊपर की साइड आपको स्क्रॉल करना है तो आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा अलाउ का, इसे सेलेक्ट करना है। अब ये accessibility menu का shortcut का एक न्यू पेज ओपन होगा। इसमें आपको दो ऑप्शन आपको दे रखे होते हैं, इन दोनों में से आपको कोई भी एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। मैं ऊपर वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, बॉक्स में राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद नीचे सेव का बटन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर accessibility menu की सेटिंग आपकी ऑन हो जाएगी और आपके फोन की स्क्रीन के ऊपर accessibility menu का ये shortcut बटन आपको दिखाई देगा, ठीक है। इस सेटिंग को अपना किसी भी पेज पे किसी भी ऐप के अंदर आप कभी भी इसका यूज कर सकते हैं। देखिए करना क्या है कि आपको ये accessibility menu का shortcut बटन आपको एक बार टैप करना है तो आपका ये पेज ओपन होगा। इसमें देखिए काफी सारे ऑप्शन हैं, इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो आपको और भी ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आप जो है ना किसी भी ऑप्शन को टैप करेंगे तो वो ऑप्शन अपना काम करेगा। जैसे देखिए मैं स्क्रीनशॉट पे सिलेक्ट करूंगा तो मेरे मोबाइल फोन का जो करंट पेज है उसका स्क्रीनशॉट आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप और भी ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं। तो ये accessibility menu सेटिंग इस तरीके से काम करती है। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में सेटिंग का नेम आपको टाइप करना है accessibility menu, ठीक है। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा। तो ये मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।